हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो मैं यहाँ पर लाई हूँ क्लीनिंग और वो मॉर्निंग क्लीनिंग जो आपको पता ही है, जो हम लोग डेली से करते हैं, तो वो क्लीनिंग है। तो मैंने कहा चलो आ, कुछ स्पेशल कर लिया जाए। तो यहाँ आ, मैं यहाँ पर मुंह और अपने सिर पर दुपट्टे से अच्छे से बांध लूँगी। और यहाँ पर मैं जो मतलब हफ्ते में एक बार करती हूँ, जैसे जाले वगैरह निकालना, तो मैंने सोचा चलो आज ये कर ही लेते हैं, क्योंकि जाले हो गए थे, क्योंकि दिवाली के सफाई के बाद बहुत कम सफाई की मैंने। तो मैं सोच रही थी चलो आज ही क्यों नहीं जाले वाले निकाल दें। मैं धीरे हफ्ते में एक आध बार जाले निकालती रहती हूँ और मुझे दिखता है जब भी मैं जाले निकाल देती हूँ तो इसमें भी कम से कम आधा पौना घंटा लग जाता है पूरे घर के जाले निकालने में। तो स्टार्ट कर दिया है मैंने यहाँ पर जाले निकालना। तो यहाँ पर जहाँ मुझे लग रहा था कि डस्ट वगैरह गिर जाएगी और गंदे हो जाएंगे कपड़े या कोई सामान, तो मैंने उसके ऊपर रख दिया था कवर या कुछ भी आप रख के अगर कर सकते हैं सफाई, क्योंकि अगर कपड़े वपड़े वहाँ रखे हों तो ढाक दीजिए उसको ताकि उसके अंदर ना घुसे जाले वगैरह है और डस्ट वगैरह है वो। तो यहाँ पर दीवारों को मैं अच्छी तरह से झाड़ू से झाड़ लूँगी, क्योंकि दीवारों पर जो मेरी दीवारें हैं उस पर मिट्टी जम जाती है। आप खुद ही देख पा रहे हैं कि कैसी दीवार है, तो यहाँ पर मिट्टी जम जाती है इनमें, तो वो भी मैं अच्छे से झाड़ू से झाड़ूंगी। और मैं अपना कैमरा सेट कर रही थी क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी मेरे उसमें ट्राईपोड में। तो ट्राईपोड का जो फ़ोन होल्डर होता है उसमें वो टूट गया एकदम, तो मैं बहुत कम ब्लॉग बना पा रही हूँ। कुछ ये भी वजह है, कुछ और भी वजह है। तो नया लाऊंगी या बुक करवाऊंगी, देखो ऑनलाइन हो जाता है तो आ, देखना पड़ेगा पहले कि मिलता है कि नहीं, क्योंकि जो मेरा ट्राईपोड है उसका जो होल्डर है, फ़ोन होल्डर है, वो अलग तरह का है, हैवी वाला था, तो वैसा ही मुझे चाहिए। काफ़ी दिन चला मेरा। तो यहाँ पर देखिए एक दीवार की तो मैंने क्लीनिंग कर ली है और यहाँ देखिए अच्छे से मैंने झाड़ू से झाड़ लूँगी, क्योंकि ये बार बार तो नहीं होता, हफ्ते में एक आध बार करते हैं, तो मैं अच्छे से ही झाड़ूंगी। यहाँ पर मैंने पंखा भी क्लीन करना है, तो मैं घुमा घुमा कर सारा ही क्लीन कर दूँगी। कैमरे को भी घुमा रही हूँ, मैं सोच रही हूँ एक बार में कर दूँ, बंद ना करना पड़े मुझे, क्योंकि बहुत जल्दी होती है सुबह सुबह। और ये संडे का ही मतलब रूटीन है। तो और ठंड भी बहुत हो रही है, लेकिन आज बाहर धूप निकली हुई है और मतलब ठंड बढ़ती जा रही है। जब मैं ये एडिटिंग कर रही हूँ ना, तो उस दिन तो बहुत ही ज़्यादा ठंड थी, कोहरा था और भूत बिल्कुल भू जो धूप होती है बिल्कुल भी नहीं निकली। और इस दिन तो जो मैं कर रही हूँ तो इस दिन तो धूप निकल गई थी संडे वाले दिन।
तो क्लीन जो ये झाड़ वाड़ है मैंने सारे में करनी है, अभी तो मैं चौक में ही आई हूँ, मैंने अपने कमरे में भी करनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने कर ली थी और मैं अब झाड़ू दूँगी पूरे कमरे में, घर में, पूरे घर में झाड़ू वगैरह लगाऊँगी। तो थोड़ा थोड़ा ही सूट कर रही हूँ उसका झाड़ू झाड़ू वगैरह का, क्योंकि लंबा वीडियो होता है और देखते नहीं हैं आप। और जो मुझे gagtalk cleaning थी वो तो मैंने की आपके सामने ही, क्योंकि आपको मेरा gagtalk cleaning वाला वीडियो मुझे पता है आपको पसंद आ रहा है। तो अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो लाइक भी ज़रूर कर देना, और आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए thank you. और झाड़ू वगैरह देने के बाद यहाँ देखिए, यहाँ पर भी डस्ट बहुत गिर गया था, क्योंकि ऊपर से मैंने जो झाड़ा था ना वो जगह जगह डस्ट गिर गया था। यहाँ पर मैंने अपना वॉशिंग मशीन को कवर बना रखा है वॉशिंग मशीन के लिए, तो कवर के ही ऊपर गिरा तो मैंने वो झाड़ दिया था, कुछ कपड़े से कुछ झाड़ू से झाड़ दूंगी। और यहाँ पर देखिए रोज़ सीढ़ी की भी सफाई करनी पड़ती है यहाँ पर मुझे डेली की डेली, क्योंकि मुझे गंदी गंदी अच्छी नहीं लगती हैं सीढ़ियाँ। तो कैसा भी घर हो क्लीन होना चाहिए, घर साफ़ सुथरा अच्छा लगता है। तो अगर आपका घर कैसा भी अगर आप साफ़ सुथरा रखेंगे ना तो उस कहेंगे सब लोग कि हाँ चलो साफ़ सुथरा है तो है, अच्छा लगता है। साफ़ सफाई रखनी चाहिए घर में। तो पहले ऊपर मैं यहाँ पर जो जीने की झाड़ू लगा चुकी थी तो तीन चार सीढ़ी मैंने दोबारा लगा ली। अब मैं कल लगाऊंगी अब पोछा, क्योंकि पोछा झाड़ू के बाद तो पोछा लगाने का टाइम ही होता है। तो मैं किचन से स्टार्ट करती हूँ पोछा लगाना, और आपको पता ही है मैं बैठ के पोछा लगाती हूँ, इससे एक्सरसाइज हो जाती है। और मॉर्निंग में तो अच्छी बात है बैठ के पोछा लगाइए, अगर आपसे लगता है तो। तो बहुत कम होता है जो मैं कि वाइपर से खड़े होकर पोछा लगाती हूँ, और आपने मेरा कभी भी नहीं देखा होगा मुझे पता है। तो मैं ऐसे बैठ के ही लगाती हूँ पोछा, क्योंकि मुझे क्लीन मतलब ऐसा अच्छा लगता है, मुझे मुझे लगता है कि बैठ के पोछा लगाने से साफ पोछा लगता है। और आपको क्या लगता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये मेरा छोटा सा cleaning video था, और जो कि मैं संडे वाले दिन कर लेती हूँ। झाड़ वगैरह कैसा लगेगा तो बताना फ्रेंड्स। और अगर आप भी निकालते हैं जाले वाले, क्योंकि इस टाइम संडे का दिन जो होता है ना, तो उस दिन हस्बैंड वगैरह बच्चे तो ड्यूटी, मतलब बच्चे स्कूल नहीं जाते, हस्बैंड ड्यूटी नहीं जाते हैं, तो वो सो रहे होते हैं, तो मैं अपना ये काम ख़त्म कर लेती हूँ जल्दी ही। तो और आप कह रहे होंगे स्वेटर चेंज कर लिया क्योंकि मेरे मुझे स्वेटर में, पूरे बाजू के स्वेटर में मुझे झाड़ू पोछा वगैरह नहीं लगता है तो मुझे दिक्कत होती है। और गीले भी हो जाते हैं बाजू की तरफ़ से तो मैं चेंज कर लेती हूँ स्वेटर, हाफ़ बाजू में आ जाती हूँ। और चाहे कितनी भी सर्दी हो, मैं हाफ़ बाजू में ही पोछा झाड़ू करती हूँ। झाड़ू तो खैर एक बार को मैं लगा भी लूँ, लेकिन पोछा वगैरह मैं हाफ़ बाजू में ही लगाती हूँ ताकि बाजू के लिए ना हो। और छोटा सा रूटीन था मेरा, और आप कैसे करते हैं क्लीनिंग तो बताना फ्रेंड्स। और आ गई हूँ बाहर, किचन का हो गया है। अब यहाँ पर लगा के सारे कमरों में लगा कर बाहर छत पे भी लगाऊंगी। और अच्छा लगेगा ब्लॉग आपको। और अगर आप, आपको कोई वीडियो आपके मन में है जो मैं बना सकूं, आपकी कोई रिक्वेस्ट ऐसी हो क्लीनिंग की, तो आप कर सकते हैं रिक्वेस्ट। और मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि कोई और क्लीनिंग वाला आपको हाँ वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट करके बताना, तो मैं आपको बनाने की कोशिश वो ज़रूर करूँगी, ठीक है। बाकी डेली का वही क्लीनिंग रूटीन होता है सबका ही, तो मेरा भी यही है। बस थोड़ा सा संडे वाले दिन काम ज़्यादा हो जाता है क्योंकि मैं एक्स्ट्रा काम कर लेती हूँ थोड़ा बहुत सफाई का और धुलाई का भी कर लेती हूँ। बाहर तो आपको पता ही है डेली धोना पोछना है छत का तो मेरा। और यहाँ देखिए मेरा हो गया इतना काम, अभी मेरे दो कमरे और बचे हैं पोछा वगैरह लगाने का, तो वो भी मैं आपको लगा के दिख के दिखाऊंगी या नहीं। तो मैं सोच रही थी यहीं पे वीडियो को एंड करूं और मिलती है चलो नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय बाय फ्रेंड्स, अपना ध्यान रखना, बाय बाय, टेक केयर।